Chapter 20 AREAS OF BOUNDED REGION multiple choice question की एक्सरसाइज कर रहे हैं। फर्स्ट MCQ है हमारे पास, if the area above the x axis bounded by the curve y equal to 2 raised to power kx and x equal to 0 and x equal to 2 is 3 upon log 2, then the value of k is। चार ऑप्शन दिए हुए हमारे पास। देखो सबसे पहले क्या करना है, हमें एरिया निकालना है अबव एक्स एक्सिस पे। किस पे निकालना है? अबव एक्स एक्सिस पे। लेकिन आप देखो हमारे पास एरिया गिवन दिया हुआ है, एरिया हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है, तो हम क्या करेंगे, इसका एरिया निकालेंगे और इन दोनों को कंपेयर करके k की वैल्यू निकालेंगे। देखो कैसे, सबसे पहले देखो y दिया हुआ है 2 रेज टू पर के एक्स, ठीक है। अब आपने इलेवेंथ में, अ, a रेज टू पर x का ग्राफ पढ़ा था। A रेज टू पर x का ग्राफ कैसा होता था, ये देखो ऐसे बनता था, ये पॉइंट होता था 1। तो इसमें होता था अगर a 0 से बड़ा हो, ये ग्राफ आपको कब बनाना है, जब a 0 से बड़ा हो, ठीक है। तो अगर आप देखो यहाँ पे a क्या है, a है 2, तो 2 0 से बड़ा होता है, तो हम ये वाला ग्राफ बनाएंगे। देखो कैसे, ये नहीं बनाना आपको, ठीक है, ये रफ के लिए था, इसको साइड में कर दो। ये देखो 2 रेज टू पर के एक्स का ग्राफ ऐसे बनेगा, ये बन गया, इसको बोलेंगे 1, और ये ग्राफ बनाया हमने y equal to two raise to power k x, ठीक है। उसके बाद देखो x दिया हुआ है 0, ये x axis, ये y axis, ये लाइन होती है x equal to 0, फिर x equal to 2, ये मान लो 1 है, ये 2 है, ये बन गया हमारा x equal to 2, ठीक है। तो ये हमें, ये हमें कौन सा एरिया निकालना है, अबव दी एक्स एक्सिस। अब एक्स एक्सिस के ऊपर वाला एरिया तो यही है, तो हमें ये एरिया निकालना है। ये एरिया से हम k की वैल्यू निकालेंगे। इसको यहां से स्लाइस कर लो, ये होगी हमारी वर्टिकल स्ट्रिप, ये डिनोट करता है स्मॉल एरिया, ठीक है। तो ये पॉइंट है 0 0 और ये पॉइंट हो जाएगा 2 0। अब हम निकालते हैं एरिया। तो देखो एरिया, इस एरिया को कौन सा एरिया कहेंगे, bounded area, area bounded region. क्या फॉर्मूला होता है, इंटीग्रल, लिमिट देखो क्या आएगी, लिमिट दी हुई है 0 टू 2, यहां से भी देख सकते हो 0 टू 2, और फॉर्मूला होता है वाई डी एक्स, ठीक है। और हमारे पास देखो एरिया की वैल्यू भी दी है, एरिया दिया है 3 log 2 to the base e। अब क्या करो, यहां पे y की वैल्यू डाल दो, y की वैल्यू देखो क्या दी हुई है, Y की वैल्यू है two raise to power k x. अब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे और आंसर निकालेंगे। आप ध्यान रखना ये चार ऑप्शन है हमारे पास, ठीक है। देखते हैं इनमें से कौन सा मैच करता है। देखो a raise to power x की इंटीग्रेशन होती है a raise to power x upon log a to the base e, यही होती है ना, तो यही फॉर्मूला लगाओ, two raise to power k x upon log two to the base e zero to two. देखो मैंने क्या किया, ए की जगह यहां पे टू डाल दिया, ये और ये कैंसिल। अब इसमें लिमिट डालो, टू डालो, ये बनेगा टू की पावर टू के, जीरो डालोगे तो ये बनेगा टू की पावर जीरो, तो ये बनेगा टू की पावर टू, ये कितना हो जाएगा फोर, फोर के। एक सेकेंड रुकना, मैंने ना एक गलती की है, वो गलती पता है क्या है, यहाँ पे देखो जो x का कोफिशिएंट है ना k, वो भी आपको डिवाइड में लिखना होता है, तो यहाँ पे लिख लेना वन बाई के, ठीक है। x का जो कोफिशिएंट है k, वो इंटीग्रेशन में डिवाइड में लिखना होता है, तो इस k को इधर ले आओ, ये बनेगा two raise to power four k, इस थ्री के k को इधर लाओ और two raise to power zero हो जाएगा वन, ठीक है। अब हमें k की वैल्यू निकालनी है, अब हम hit and trial method use करेंगे। देखो चार ऑप्शन है हमारे पास, ये चारों ऑप्शन आपने इसमें डालने हैं, तो देखना कौन सा मैच होता है, ठीक है। ये रफ, ये रफ का काम है। हमारे चार ऑप्शन है, पहला वन बाई टू, दूसरा वन और तीसरा माइनस वन और चौथा टू। एक एक करके वैल्यू डालो। देखो जब आप वन बाई टू डालोगे यहाँ पे, ये रफ के लिए बता रहा हूँ, वन बाई टू की पावर के, नहीं के की जगह सॉरी वन बाई टू डालना है, फोर की power one by two minus three into one by two minus one, ये कितना बनेगा, फोर को लिखेंगे टू का स्क्वायर, ये बनेगा three by two minus one, तो ये बन गया टू माइनस वन वन। अगर आप देखो ये कितना आ रहा है माइनस वन बाई टू, लेकिन आना कितना चाहिए था जीरो, इसका मतलब ये वाला ऑप्शन गलत है। अब दूसरा चेक करो, वन डालो, वन डालो के की जगह, four three into one minus one, तो ये बनेगा फोर माइनस फोर, देखो जीरो आ गया, कितना आ गया जीरो आ गया, इसका मतलब के क्या होगा वन। तो ऑप्शन कौन सा था हमारा यहाँ पे, ऑप्शन है बी। ये हो गया हमारा first MCQ complete. Question number two MCQ है हमारे पास, the area included between the parabola y square equal to four x and x square equal to four y is. हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो देखना है इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा। देखो सबसे पहले हम इसकी फिगर बनाते हैं, y square equal to four x है। अब देखो ये कौन सा पैराबोला होता है, जब भी y square हो ना और यहां पे पॉजिटिव हो तो ये राइट हैंडेड, ये देखो ऐसे बनेगा, दूसरा है x square equal to four y, तो एक्स स्क्वायर हो तो ये कौन सा होता है, अपवर्ड पैराबोला, अगर पॉजिटिव हो। पॉजिटिव मतलब देखो ये प्लस है यहाँ पे, हमें निकालना है ये वाला एरिया, ठीक है, इसका नाम रख लो ओ ए बी। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ना ये वाला पॉइंट फाइंड कर लो, क्योंकि लिमिट के लिए हमें यही वाला पॉइंट चाहिए होगा। तो ये पॉइंट निकालो, इसको लो फर्स्ट, और इस, इस यहाँ से y की वैल्यू निकालो, ये वैल्यू सेकंड ना इसमें डालो फर्स्ट में। तो क्या करने जा रहे हैं, point of intersection between 1 and 2। तो देखो y की वैल्यू इसमें डाल रहा हूं, ठीक है, तो ये बनेगा एक्स स्क्वायर अपॉन फोर का whole square equal to four x. ये बनेगा x की पावर फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, इस फोर एक्स को इधर लाओ, इसका एलसीएम लो, ये बनेगा एक्स फोर, सिक्सटीन फोर ज़ा sixty four x equal to zero. इसको उधर ले जाओ, इन दोनों में एक्स कॉमन निकालो, x cube minus sixty four को फोर का क्यूब लिख दो और ये इधर आ जाएगा। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आएगी, एक तो आएगी जीरो और x cube equal to four cube, तो x आ गया जीरो और x आ गया फोर, ठीक है। अब निकालो y। Now y देखो आपके सामने लिखा मैंने एक्स स्क्वायर अपॉन फोर। देखो when x equal to zero, यहां जीरो डालोगे तो y हो जाएगा जीरो, फिर x equal to four, यहां डालो फोर का स्क्वायर अपॉन फोर, वो आ जाएगा फोर, तो पॉइंट आ गया जीरो जीरो, ये हो गया, दूसरा पॉइंट आ गया फोर फोर, वो ये हो जाएगा, ठीक है। अब निकालना है एरिया, देखो कैसे निकालेंगे। यहां से मैं क्या करूंगा, एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करूंगा, सी इस पूरे में से ना, ये पूरा एरिया में से अगर हम ये वाला एरिया माइनस कर दें तो कौन सा एरिया मिलेगा, ये वाला, है ना। और यहाँ पे एक वर्टिकल स्ट्रिप बना लो, ये डिनोट करेगा स्मॉल एरिया। तो देखो क्या करने जा रहे हैं, एरिया बाउंडेड रीजन, क्या नाम है इसका, O A B equal to, कौन सा एरिया ले रहे हैं, O A B C O, O A B C O में से कौन सा एरिया माइनस कर रहे हैं, ओ बी सी ओ, ठीक है। अब हमें लेनी है लिमिट। लिमिट देखो आपके सामने ही है, एक्स एक्सिस की लेंगे, एक्स एक्सिस की लिमिट देखो क्या आई थी, जीरो टू फोर, दोनों की सेम ही आएगी।
अब हमने डालनी है दोनों की y की वैल्यू, जैसे हमने पहले वाले क्वेश्चन में किया था। देखो यहाँ पे y की वैल्यू दो है, एक ये है एक ये है, है ना। अब कैसे पता चलेगा कौन सी वैल्यू किस में डलेगी? देखो इस वाले एरिया में अगर आप देखो, इस वाले एरिया में कौन सा पैराबोला आ रहा है, ध्यान से देखो। देखो ये वाला पैराबोला आ रहा है right handed. Right handed parabola की इक्वेशन थी y square equal to four x, तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, स्क्वायर उधर जाएगा, ये बनेगा फोर का root two, two root x, यहां डालो। और फिर इस वाले एरिया में देखो ओ ए बी में, इस वाले में देखो ये ऊपर वाला पैराबोला आ रहा है, इसकी y की वैल्यू तो सामने लिखी हुई है x square upon four d x. अब आप इसको इंटीग्रेट करो, आंसर आ जाएगा। रूट एक्स की इंटीग्रेशन, रूट होता है वन बाई टू, तो one by two plus one, three by two, three by two, zero to four, ये फोर बाहर आ जाएगा, x three upon three, zero to four, ये उल्टा करो, फोर बाई थ्री, टू टू ज़ा फोर, लिमिट डालो फोर की power three by two, zero डालने पे जीरो, ये थ्री बाहर, फोर का क्यूब सिक्सटी फोर, माइनस जीरो डालोगे तो जीरो ही हो जाएगा। अब देखो ये फोर है ना, फोर को लिखो टू का स्क्वायर, तो ये और ये कट जाएगा, टू का क्यूब एट, ये एट हो गया, इन दोनों को फोर, ये बनेगा सिक्सटी फोर बाई ट्वेल्व, इसको फोर के टेबल से काटो, सिक्सटीन अपॉन थ्री, तो ये बनेगा एट फोर ज़ा thirty two upon three, thirty two में से सिक्सटीन, तो आंसर आ गया सिक्सटीन स्क्वायर यूनिट्स। ये ऑप्शन देख लेना सी है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो सी ऑप्शन है। तो क्वेश्चन नंबर टू के एमसीक्यू का आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास, the area bounded by the curve y equal to log x to the base e and x axis and the straight line x equal to e is। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। देखो क्या कहता है, एरिया निकालना है, y दिया हुआ है हमारे पास log x, हमें कहां पे एरिया निकालना है, x axis पे, और एक स्ट्रेट लाइन दी हुई है x equal to e। तो देखो कैसे करेंगे, सबसे पहले y दिया हुआ है log x to the base e, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पे e जो होता है ना, e कितना होता है टू पॉइंट सेवन थ्री है ना, और ये वन से बड़ा होता है। तो आपने ग्राफ पढ़ा हुआ है इलेवेंथ क्लास में, log x का ग्राफ, log x का मैं पहले रफ में बताता हूँ। Log x का ग्राफ आपने पढ़ा हुआ है log x to the base a, अगर a वन से बड़ा होता है तो इसका ग्राफ देखो ऐसा होता था, ये ऐसे बनता था, है ना। तो इसको आप पहले ब्रैकेट में कर लो। अब यहाँ पे e जो है वो वन से बड़ा होता है, तो इसका ग्राफ देखो ऐसे बनेगा, ये बन गया, ठीक है। ये पॉइंट होता है वन, इसको आप टू मान लो, और इसको थ्री मान लो, इसको ज़ीरो ऐसे मान लो, ठीक है। ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। अब इसके बाद हमारे पास लाइन कौन सी दी हुई है, एक्स इक्वल टू ई। अब देखो x equal to E, E कितना है 2.73, तो 2.73 इनके बीच में होगा, ये पॉइंट हो गया हमारा ई। तो आपने क्या करना है, ई से एक स्ट्रेट लाइन खींच लेनी है, ये बन गई हमारी, इसको ई रखो, x equal to ई। अब बॉन्डेड एरिया देखो कौन सा है, ये वाला है ना। तो हम क्या करेंगे, यहां से एक वर्टिकल स्ट्रिप बनाएंगे, ये डिनोट करेगी dx। इस पॉइंट का नाम रख सकते हो वन ज़ीरो, और ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा ई ज़ीरो। इसको नाम दे दो ए बी सी। तो एरिया कौन सा निकालना है हमें, area bounded region A B C. तो इसमें देखो लिमिट क्या होगी, एक पॉइंट है वन ज़ीरो, मैं यहां लिखता हूं, और एक पॉइंट है ई ज़ीरो। तो हम लिमिट कौन सी लेंगे, एक्स एक्सिस वाली, वन टू ई। और फॉर्मूले में क्या होता है, वाई डी एक्स। अब वाई की वैल्यू आपके सामने लिखी हुई है, log x to the base e d x. अब लॉग एक्स की इंटीग्रेशन कैसे करते हैं, ये आपने पढ़ी हुई है ना इंटीग्रेशन में, यहाँ पे हम लगाएंगे आईलेट वाला फॉर्मूला, मतलब इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। देखो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ वन डॉट, तो सबसे पहले लॉग, ये देखो ये अलजेब्रा है और ये लॉग है, तो पहले आ रहा है लॉग, बाद में आ रहा है अलजेब्रा। जो पहले आता है उसको यू, जो बाद में आता है उसको वी। तो यू बाहर, इंटीग्रेशन करनी है v की, v है हमारा वन माइनस इंटीग्रेशन का साइन, ब्रैकेट डालो, d बाय डी एक्स, ये सारा सेम यहां लिख दो। ये आपने फॉर्मूला किया ना इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का, और लिमिट जो है पहले ही बाहर लिख दो वन टू ई। अब करो इसकी इंटीग्रेशन, इसकी इंटीग्रेशन x, log x की इंटीग्रेशन वन बाय एक्स, ये डी एक्स की x, ये और ये कट जाएगा, ये बनेगा x log x to the base e minus ये डी एक्स हो जाएगा डी एक्स की x। अब आप यहां पे लिमिट डालो, सबसे पहले क्या डालो, ई, ई डालोगे ये बनेगा e log e to the base e, यहां ई डालो, फिर वन डालो, one dot log one minus one. देखो log a to the base a ये वन के इक्वल होता है, अगर ये दोनों सेम हो, बेस और ये सेम हो जाए, जैसे यहाँ पे देखो ई ई है तो ये वन हो जाएगा।
लॉग वन की वैल्यू, लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, लॉग वन की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। तो ये हो जाएगा जीरो माइनस वन, ये बन गया ई माइनस ई, ये बन गया प्लस वन, तो आंसर आ गया वन। तो ऑप्शन है हमारा बी, आप चेक कर सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन हो गया बी। ये हो गया हमारा क्वेश्चन तीसरा एमसीक्यू भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर फोर एमसीक्यू है, the area bounded by y equal to two minus x square and x plus y equal to zero is. हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, अब देखना है इनमें से कौन सा मैच करता है। देखो एक हमारे पास पैराबोला है और एक लाइन है, हमें इनका बाउंडेड एरिया निकालना है। देखो कैसे करेंगे, सबसे पहले क्या करो, एक्स स्क्वायर को इधर लाओ, वाई को उधर ले जाओ, ठीक है। फिर इसमें से माइनस कॉमन निकालो, ठीक है। अब देखो आपने ये वाला पैराबोला पढ़ा हुआ है, अगर x square equal to minus four a y हो तो ये पैराबोला होता है डाउनवर्ड पैराबोला, इसका वर्टेक्स होता है ओरिजिन। लेकिन अगर आप देखो ये इस फॉर्म में नहीं है, इसमें ना फर्क है, तो इसका वर्टेक्स निकालने के लिए क्या करो, देखो जब भी इस फॉर्म में हो ना, अगर एक्स स्क्वायर हो तो आपने क्या करना है, एक्स को जीरो डालना है। अगर वाई स्क्वायर होता तो वाई को जीरो डालना था, एक्स को जीरो डालोगे तो वाई हो जाएगा टू माइनस जीरो, तो वर्टेक्स जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा जीरो टू। एक तो ये पैराबोला कौन सा डाउनवर्ड, और दूसरा इसका वर्टेक्स हो गया जीरो टू। देखो मैं आपको बना के दिखाता हूँ, देखो जीरो टू, ये मान लो टू है, मैं बना देता हूँ जीरो वन टू थ्री, ये वन, ये टू, ये थ्री, ऐसी बना लो, ठीक है। तो ये पॉइंट है टू जीरो, अ, जीरो टू सॉरी। अब आपने क्या करना है, यहां से इस फॉर्म में पैराबोला बनाना है। ये देखो ये ऐसे बनेगा, समझ गए। अच्छा अब इसके बाद नेक्स्ट जो दिया हुआ है आपके पास लाइन दी हुई है x plus y equal to zero, यहां से y की वैल्यू निकाल लो। इसमें क्या करो, इस इक्वेशन को फर्स्ट लो और इसको सेकंड लो। अब आपने क्या करना है, मैं ये रफ में बता रहा हूं। देखो अगर आप x को जीरो डालते हो तो y जीरो, x को वन डालते हो तो y माइनस वन, x को माइनस वन डालते हो तो y वन। तो ये प्लॉट कर लो। पहला पॉइंट है जीरो जीरो, दूसरा पॉइंट है one, अ, one minus one, one minus one ये बनेगा। नेक्स्ट पॉइंट है माइनस वन वन, वो ये बनेगा, मतलब ये वाला। तो ये लाइन ऐसे जाएगी, सीधी बनाना, ठीक है। ये वाला पॉइंट मान लो, ये बन गई लाइन। तो हमें ये एरिया निकालना है।
ठीक है, तो ये एरिया निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले तो यहाँ से एक स्ट्रिप बना लो, वर्टिकल स्ट्रिप। ये एरिया निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ना ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट फाइंड करना पड़ेगा। वो कैसे मिलेगा, इस ये फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन के बीच में पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालने से। देखो point of intersection between 1 and 2, आप क्या करो, y की वैल्यू माइनस एक्स इसमें डालो, यार ऐसा करो दोनों का y y same है ना, तो ये हो जाएगा 2 minus x square equal to minus x, इसको इधर लाओ, x square minus x minus two equal to zero, इसकी मिडल टर्म तोड़ो, ये बनेगी x कॉमन और इसमें से 1 कॉमन, तो ये बनेगा x प्लस वन और ये बनेगा x माइनस टू, तो x आएगा माइनस वन और x आएगा टू, है ना। अब y निकालो, नाउ y देखो दिया minus x, when x equal to minus one, minus one यहां डालोगे तो y आ जाएगा वन, फिर x equal to two, y आ जाएगा माइनस टू। तो सबसे पहला पॉइंट देखो क्या, माइनस वन वन, ये देखो माइनस वन वन ये होगा, और नेक्स्ट है टू माइनस टू, तो ये पॉइंट होगा टू माइनस टू। अब हमें एरिया निकालना है A B C, A B C A, हमें कौन सा एरिया निकालना है, area bounded region A B C A. देखो पहले तो इसकी लिमिट लो, लिमिट लेंगे एक्स एक्सिस की, माइनस वन से टू, देखो ये दोनों एक्स दिए हुए हैं, माइनस वन से टू, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, देखो ये है कॉमन एरिया। मैंने आपको जब ये चैप्टर पढ़ाया था, थर्ड एक्सरसाइज शुरू की थी 20.3, तो वहां पे बताया था अगर आपको कॉमन एरिया निकालना है तो क्या करना है, ये जो आपके पास एक y की वैल्यू ये दी है और एक y की वैल्यू ये दी है, अगर आप दोनों को माइनस करोगे तो आपको ये कॉमन एरिया मिल जाएगा, ठीक है। हमेशा याद रखो कॉमन एरिया निकालने के लिए क्या करना है, जो दो कर्व दिए हुए हैं उनकी y की वैल्यू माइनस करोगे तो कॉमन एरिया मिल जाएगा। तो इसकी y की वैल्यू है two minus x square minus और इसकी y की वैल्यू माइनस एक्स। अब आप इसको सिर्फ इंटीग्रेट करो और आंसर आ जाएगा। इसकी इंटीग्रेशन होगी टू एक्स, इसकी एक्स क्यूब और ये प्लस हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू। अब इसमें लिमिट डालो, पहले टू डालो, फोर, टू का cube eight, four by two two. अब माइनस वन डालो, माइनस टू, ये प्लस वन बाई थ्री, ये प्लस वन बाई टू।
ठीक है, अब ये खोलो brackets, four plus two six minus two, ये plus one minus one by three minus ये प्लस हो जाएगा। अब करो solve, six plus two eight, eight by three minus one by three कितना बनेगा, माइनस नाइन बाई थ्री, है ना, nine by three minus three और माइनस टू। तो ये आंसर एट में से थ्री के फाइव, एलसीएम लो, फाइव टू ज़ा टेन, टेन में से वन के नाइन, तो आंसर आ गया nine by two square units. तो ये ऑप्शन है बी, जो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो बी ऑप्शन आ गया हमारा। तो ये हो गया हमारा question number four complete. Question number five है हमारे पास, the area bounded by the parabola x equal to four minus y square and y axis in square unit is, हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं। देखो हमें पैराबोला का एरिया निकालना है, ठीक है, तो देखो कैसे करेंगे और कहाँ पे निकालना है, वाई एक्सिस पे। तो सबसे पहले देखो गिवन दिया हुआ है, आप सबसे पहले क्या करो, वाई स्क्वायर की वैल्यू निकालो, इसको इधर ले आओ, ये बनेगा फोर माइनस एक्स। अब एक्स का जो कोफिशिएंट है ना वो प्लस होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे नेगेटिव है। अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, ठीक है, देखो y square equal to four a x हो तो ये कौन सा पैराबोला होता है, राइट हैंडेड, है ना। अगर y square equal to minus four a x हो तो ये होता है लेफ्ट हैंडेड पैराबोला। इसका वर्टेक्स जीरो जीरो, इसका भी वर्टेक्स जीरो जीरो, लेकिन इस बार वर्टेक्स जीरो जीरो नहीं होगा। देखो यहाँ पे वाई स्क्वायर है तो हम क्या करेंगे, y को जीरो डालेंगे, यहाँ यहाँ डाल दो, कहीं भी डाल दो, यहाँ डाल दो, सेम ही आएगा, एक्स फोर आएगा। तो वर्टेक्स आ गया हमारे पास जीरो फोर, नहीं सॉरी फोर जीरो, पहले हमेशा एक्स वाला लिखते हैं। अब हमें पैराबोला देखो यहाँ पे नेगेटिव है तो हम बनाएंगे ये वाला, देखो मैं यहाँ बना रहा हूँ, ये point zero one two three four, तो ये पॉइंट वन और ये पॉइंट माइनस वन हमें निकालना है। ये, ये अब फोर जीरो यहाँ से बनाना है, ये देखो इस ये वाला बना रहा हूँ, ये देखो ये बन गया हमारा पैराबोला, ठीक है। तो हमें निकालना है ये वाला एरिया और ये वाला एरिया, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसका निकालेंगे और इसको प्लस कर देंगे, मतलब जैसे इसका फोर आता है तो इ-, इसका फोर दोनों का सेम हो जाएगा, फोर प्लस फोर एट हो जाएगा, मतलब फोर को टू से मल्टीप्लाई करूँ तो एट आ जाएगा। तो हम नि-, हम एरिया निकालेंगे ओ ए बी का। यहाँ पे वर्टिकल स्ट्रिप बना लो, ये पॉइंट है जीरो जीरो। अब निकालते हैं एरिया BOUNDED REGION। एक तो मैं टू टाइम्स कर रहा हूँ, टू इसलिए क्योंकि डबल है, इसका निकाल रहा हूँ, इसका इंटू टू कर रहा हूँ। लिमिट लेते हैं एक्स एक्सिस की जीरो टू फोर। अब यहाँ पे डालो y की वैल्यू, y की वैल्यू क्या करो, यहाँ से निकालो, स्क्वायर को उधर ले जाओ तो y हो जाएगा रूट फोर माइनस एक्स, वो यहाँ डालो और इंटीग्रेट करो, आंसर आ जाएगा। इसकी इंटीग्रेशन देखो क्या होगी, रूट एक्स की इंटीग्रेशन आपको पता ही है क्या होती है, three by two, one by two plus one, three by two, फिर नीचे भी one by two plus one, three by two, और यहाँ पे जो एक्स का कोफिशिएंट है माइनस, वो नीचे लिख देना है। अब इसको उल्टा करो, ये बनेगा माइनस फोर बाई थ्री, इसमें लिमिट डालो फोर माइनस फोर जीरो, इसमें जीरो डालो four minus zero zero four, ये बनेगा minus four by three, four को लिखो टू का स्क्वायर, ये माइनस माइनस प्लस टू का क्यूब एट, तो आंसर आएगा thirty two upon three square units. अब आप ऑप्शन देख लो, सी ऑप्शन है, दिखा देता हूं मैं आपको, ये देखो इसका ऑप्शन आ गया सी। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास, if A N be the area bounded by the curve y equal to tan raised to power x n and the lines x equal to 0, y equal to 0 and x equal to pi by 4, then for x greater than equal to 2, हमने देखना है इनमें से कौन सा ऑप्शन आएगा। देखो ए एन यहाँ पे डिनोट किया गया एरिया, जो हम इसका एरिया निकालेंगे, और ये हमारे पास चा-, तीन लाइंस दी हुई हैं। तो देखो कैसे करेंगे, y दिया हुआ है tan raised to power x n। अब देखो इसका ग्राफ मैं आपको बना के बता देता हूँ। सबसे पहले tan x का ग्राफ ऐसे बनता है, ये देखो जीरो है ना यहाँ पे, ये ऐसे बनेगा। फिर यहाँ पर पाई मान लो, ये ऐसे बनेगा। फिर यहाँ पे टू पाई, ये ऐसे बनेगा। इसी तरह आप यहाँ पे भी अगर माइनस पाई लोगे तो ये ग्राफ ऐसे बनेगा। ये बन गया tan raised to power n x का ग्राफ। अब हमें बनाना है x equal to zero, ये देखो ये बनेगा x equal to zero, फिर y equal to zero, ये लाइन बनेगी y equal to zero, ठीक है। अब आ जाओ पाई बाय फोर पे, पाई बाय फोर यहां मान लो कहीं पर है, तो हमें ये ऐसे बनेगी लाइन, सीधी लाइन बनेगी, तो ये एरिया निकालना है।
ठीक है, और देखना इनमें से कौन सा ऑप्शन मैच करेगा। तो देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले लिमिट देखो क्या लेंगे, ए एन एरिया डिनोट किया गया, लिमिट लेंगे एक्स एक्सिस की zero to pi by four, फिर वाई की वैल्यू डाल दो tan raise to power x n. ठीक है, अब मैं इसको ना तोड़ रहा हूं, इसको मैं ऐसे लिख रहा हूं tan x इसकी power n minus two into tan square x. देखो मैंने क्या किया, अगर आप पावर्स को ऐड करोगे, when bases are same powers are added, ये टू और टू कैंसिल हो जाएगा तो एन ही रह जाएगा। अब क्या करो, इस tan स्क्वायर एक्स को ना सेक में कन्वर्ट करो। आपको पता है one plus tan square x किसके इक्वल होता है, सेक स्क्वायर एक्स। तो tan स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला होता है sec square x minus one. इसको इससे मल्टीप्लाई करो, ये बनेगा zero to pi by four tan x n minus two sec square x, इसको इससे करो tan raise to power x n minus two d x, इधर भी डी एक्स लिखो, इसको अलग से इंटीग्रेशन दे दो। ठीक है, देखो इसकी इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, tan x को मैं ये यहां करके बताता हूं। tan x की डिफरेंशिएशन होती है sec square x, तो ये बनेगा sec square x d x, तो इसकी इंटीग्रेशन हो जाएगी, ये बनेगा t की पावर n माइनस टू और ये पूरा बनेगा dt, तो ये बनेगा n minus two plus one, n minus two plus one. यहाँ पे आप क्या करो, n की वैल्यू डाल दो, t की वैल्यू, t था tan x, तो ये बनेगा n minus one upon n minus one, zero to pi by four. देखो अब यहाँ पे ध्यान दो, जब यहाँ पे पावर n थी तो हमने इसको लिखा था ए एन, है ना। अब यही सेम है, बस फर्क क्या है, यहाँ पे n है और यहाँ n माइनस टू है, तो हम इसको लिख देंगे ए एन माइनस टू। क्या लिख देंगे, ए एन माइनस टू। अब इसको उस तरफ ले जाओ, इसको इधर ले आओ, a n plus a n minus two, यहाँ पे लिमिट डालो, पाई बाय फोर डालो, tan pi by four one होता है, वन की पावर कुछ भी हो वन हो जाता है, और अगर आप जीरो डालोगे तो वो जीरो हो जाएगा। तो ये आ गया हमारा आंसर। अब आप देखो ये कौन सा ऑप्शन है, ये है मेरे हिसाब से फर्स्ट ऑप्शन, नहीं फर्स्ट नहीं, एन माइनस टू है यहाँ पे, एक सेकेंड, ऑप्शन नंबर मेरे को लगता है मैंने ऑप्शन गलत उतारे, हाँ यहाँ ठीक करना, यहाँ पे ना टू था, तो ऑप्शन कौन सा आ गया, ए। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर है ए पार्ट, तो यहाँ लिख लेना ए। ये हो गया हमारा सिक्स कंप्लीट।